कैसे आप सब उम्मीद करता हूँ अच्छ होगे टेक्निकल भुपाल की एक और न्यू फ्रेश वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इसके लुक्स को तो आज जो हम इसी के बारे में जो जानने वाले बात करते हैं सबसे पहले इसके इंजिन की के इसकी इंजिन स्पेसिफिकेशन कैसे हैं तो इसकी इंजिन स्पेसिफिकेशन वो है वो जो है इस प्रकार है इसमें जो है आपको बीच शिक्स का पेट्रोल वाल को फॉलो करता है इसके पावर जो है इसका जो मैक्सिमम पावर है वो है 152 PS का जो की 6200 RPM पर है अगर हम इसकी फ्यूल एफिशेंसी की बात करें तो यह बहुत ही ज्यादा जो है फ्यूल एफिशेंट होने वाली यह गाड़ी बात करें इसके विभी एक एक चीजसे मतलब यह कंड़ी ने रखी है अपने कस्टूमर्स के लिए कस्टूमर्स को और इसमें आपको ऑ् जोए संफृ देखने को मिल जाएगीई इसके जो способ है बहुत सारे विरिंट्स आइंगे SSXSXO आपका यह वेरियंट्स में गाड़ी आपको मिलने वाली है जिसमें, जो है कुछ-कुछ फीचर्स कम होंगे बेस वेरियंट में पूरे जो टॉप वेरियंट में आपको जो अगर आप तॉप अफ दा लाइन वेरिट लेते हैं तो सब कुछ आपको जो देखने को मिलने वाला है अगर बात करें इसके हैडलेम्प की तो आपको इसमें डायनेमिक ग्रिल देखने को मिलेगी फ्रेंट जिसमें आपको जो थोड़ा सा क्रोम गार्णिस होता हुए देखेगा बहुत ही अच्छी लग रही है बात करें इसके हिंड़े के एंबलब की तो आपको जो हैंबलब आपको बीच में देखने को मिल जाएगा बहुत ही स्लिक सेडन कार्स के हमेंसा जो है अच्छे रहते हैं अगर आप इसको हाइवे पर चलाते हो तो बहुत ही अच्छी जो है यह रोट पे ग्रिपिंग और परफॉमेंस देने वाली है आपको डाइनेमिक्स पे भी एवरेज थोड़ा से डिपेंड करता है गाड़ी जो है हवा को कि अच्छा किया होगा इसके इंजन को और अच्छा किया है बेसिकली बात यही है क्योंकि एरो डाइनेमिक्स पे भी बहुत ज्यादा जो है फ्यूल एफिशेंसी का जो है असर पड़ता है बैक साइट की बात करते हो यहां पर आपको शारक फिन टाइप एंटीना देखने को मिल जाएगा जो की ग्लास एंटीना है जिसमें जो की कार में प्रीमियम जो है फील आती है एलेम्स की बात करना तेलेम्स में आपको जो है एलेडी टेलेम्स देखने को मिल जाएगी इंबिल्टी दोर में सकफ प्लेट देखने को मिल जाएगी एंड ऑटोमेटिक एड़ेस डिस्प्ले दिया हुआ है जिसके अंदर जो आपका ट्रिप मेटर ओडो मीटर सब कुछ आपकी गाड़ी के इंफोर्मेशन गेट बगरा खुला है तो आप जो उसी में देख सकते हो स्टेरिंग वील रिमोट कंट्रोल सापको जो देखने को मिल जाएंगे गाड़ी के पूरा जो ड्राइवर का आपका स्टेरिंग वील होता हुआ उसी में आप सब कुछ जो ड्राइवर कर सकता है अराम से अपने नेविगेशन बगरा तो इसके अंदर आपको 20.32 सेंटीमीट का HD screen देखने को मिल जाएगा जिसमें की आप अपना नेविगेशन बगरा कर सकते हो इसके अंदर आपको Apple CarPlay, Android Auto और वीडियो प्लेइंग मोड्स सब कुछ देखने को मिल जाएगा और हम को पेसेंजर साइट की बात कर तो यहां पर आपको एक कूल ग्लोब बोक्स देखने IR PM की बात करने तो इसमें जो आपको Blue Link inbuilt मिलता है गाड़ी के अंदर जो की Hyundai की सारी गाड़ियों के अंदर आने लगा है बैक साइड के अगर बात करें तो बैक साइड में आपका Cup Holder देखने को मिल जाएगा Rear Race Events देखने को मिल जाएगे पैसेंजर की नीट के लिए इसकी प्राइजिंग के बात करें तो आपको जो है वीडियो पर शो हो रही होगी इसकी जो प्राइजिंग है इसकी ताद उम्मीद करता हूँ आपको वीडियों बहुत जाना मज़ा है अगर वीडियों मज़ा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाने चैनल को और इसकी ताद मिलते नेक्स्ट वीडियो में टेल देन टेक कर बाब बाई